Retro Studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास 11th के Hornbill बुक से we are not afraid to die if we are together story को देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जुलाई 1976 में एक सैंतीस वर्ष का व्यापारी रहता है, जो कि स्वयं नरेटर है। उनकी जो वाइफ है मैरी, वो भी साथ में है। छह साल का उनका पुत्र जोनाथन है और सात वर्ष की पुत्री सुजैन नाव में इंग्लैंड से प्लाईमाउथ बंदरगाह के लिए रवाना होते हैं। संसार के चारों ओर एक लंबी समुद्री यात्रा के लिए वो जाना चाहते थे, जैसे कि 200 साल पहले जेम्स कुक ने किया था। उन्होंने 23 मीटर लंबे और 30 टन भारी लकड़ी से बने हुए नाव, जिसका नाम वेव वॉकर था, उससे उन्होंने समुद्र की यात्रा आरंभ की। उन्होंने सबसे पहले तीन साल का योजना बनाया और उस तीन साल में एक लाख पाँच हज़ार किलोमीटर का जो यात्रा था, वो प्रथम चरण में सुहावने ढंग से गुजार लिए। जो नरेटर हैं, वे अफ्रीका के वेस्टर्न कोस्ट का केप टाउन था, वहाँ तक अपनी नाव को चलाते लेकर गए। वहाँ पे उन्होंने दो कर्मचारियों को भी अपने साथ ले लिया। पहला जो था वो लैरी वैगल था, जो अमेरिकन था, और दूसरा हर्ब सेगलर, जो कि एक स्विस था। और उन्हें इसलिए लिया गया क्योंकि खराब मौसम वाले जो दक्षिणी भारतीय समुद्र है, उसको पार करने के लिए जो ऑथर है उनको सहायता मिल जाएगा। केप टाउन से निकलने के दूसरे दिन उन्हें बहुत तेज हवा का सामना करना पड़ा, जो अगले कई सप्ताह तक लगातार उसी स्पीड से चलता रहा। जो समुद्र की लहरें थी पंद्रह मीटर ऊपर तक उड़ जाया करती थी, लेकिन 25 दिसंबर को वे केप टाउन से 3500 किलोमीटर ईस्टर्न साइड में जा चुके थे। चूँकि मौसम बहुत खराब था, उसके बावजूद भी उन लोगों ने क्रिसमस एंजॉय किया और न्यू ईयर सेलिब्रेशन भी किया। मौसम और भी ज़्यादा खराब हो गया। दो जनवरी को बहुत शक्तिशाली समुद्र की लहरें उठने लगी। वे आठ नॉट की गति से उस शिप को चलाने लगे। उन्हें छोटी पाल गिराकर तथा निर्धारित स्थान में पोत को रखने के लिए बांधने वाली जो रस्सियाँ थी, उस रस्सियों के माध्यम से उन्होंने पीछे के भाग में बांधकर अपने उस शिप का जो गति था उसे स्लो किया। फिर उन्होंने जो लाइव क्लॉथ्स होता है उन सब चीजों को उन्होंने धारण कर लिया, क्योंकि उन्हें आशंका थी कि तूफान फिर आएगा, इसलिए वो अपने आप को पूरी तरीके से रेडी कर लिए और उस स्टॉर्म का इंतज़ार करने लगे। भावी अमंगल विपत्ति के प्रथम चिन्ह अब शकुन भरी चुप्पी से आए। फिर क्या हुआ कि जो हवा था वो रुक गया और अचानक से अंधेरा होने लगा। और उसके बाद क्या होता है कि एक बढ़ती हुई दहाड़ की आवाज़ के साथ बहुत बड़ी लहर आती है। एक बहुत बड़े विस्फोट ने उस शिप के डेक को हिला दिया और जो नरेटर है उनका सर उस शिप को चलाने वाले पहिए से जा टकराया और उसके बाद वो बोट के एक साइड से गिर के पानी में चले जाते हैं। वो उस लहरों में डूबने लगते हैं और उनको ऐसा आभास हो जाता है कि उनकी मृत्यु उनके नज़दीक आ रही है और उन्होंने अपनी आगामी मृत्यु को स्वीकार कर लिया। अचानक उनका सिर पानी से बाहर निकला। कुछ मीटर दूर वे वाकर पानी में उलटने वाली थी। फिर एक लहर ने उसे सीधा कर दिया। आगामी लहरों ने ऑथर को जो चिथड़े की गुड़िया होती है ना, उस तरीके से शिप के डेक पे फेंक दिया और जब वो लहर इनको डेक पे फेंका, उनकी बाई पसलियाँ टूट गई। यहाँ तक उनका दांत भी टूट गया और उनका मुँह खून से भर गया। किसी प्रकार से उस व्हील को पा लिया तथा उस बोट के पिछले भाग को अगली लहर के लिए सीधा किया। उस शिप पे प्रत्येक स्थान पर जल था, लेकिन वह स्थिति की जाँच करने के लिए अपने स्थान को नहीं छोड़ सकता था। अचानक उसकी पत्नी मेरी ने डेक का द्वार खोला और फिर चिल्लाई कि वे डूब रहे हैं क्योंकि जो डेक है वो टूट चुका है। जो नरेटर है, उन्होंने उस व्हील को अपनी बीवी से संभालने को कहा। फिर वह शीघ्रता से उस दरवाजे की तरफ़ आया। लैरी और हर्ब जहाज़ में पंपों द्वारा पानी निकाल रहे थे। जो उस नाव में वुडन बीम लगे थे, वो भी टूट चुके थे। जो स्टारबोर्ड का साइड था, वो पूरा भीतर की तरफ़ धस गया था और जो कपड़े, क्रॉकरी, चार्ट, टीन, टॉयज जो भी उस शिप में रखे हुए थे, वो सब पानी में तैरते हुए नज़र आ रहे थे। नरेटर रेंगते हुए अपने बच्चों के केबिन में गया। शिव के सिर पे एक बड़ा सा उभार निकला हुआ था और उसका उपचार करने का नरेटर के पास कोई टाइम ही नहीं था। नरेटर एक हथौड़ा, कुछ स्क्रूज, कुछ कैनवास ढूंढे और रिपेयरिंग का काम स्टार्ट कर दिया, जहाँ पे शिप डिस्ट्रॉय हुआ था। वो किसी तरह छेदों को बंद करने में सफल हो सका। अब अधिकतर पानी पहलू से दिशा बदल कर जा रहा था। फिर कूड़े करकट के कारण हाथ से चलाने वाले पंप ने काम करना बंद कर दिया और जो बिजली से चलने वाले पंप थे, उनके जो वायर्स थे, उसमें शॉर्ट सर्किट हो गया। जो पानी का लेवल था, वो बहुत खतरनाक तरीके से और ऊपर उठने लगा। उन्होंने पाया कि उनके दोनों अतिरिक्त हाथ से चलाए जाने वाले पंप, आगे लगने वाली पाल, तिनकोनी पाल, छोटी नौका तथा मुख्य लंगर के साथ ही लहरों द्वारा बहाकर ले गई थी। उन्होंने एक अन्य बिजली का पंप ढूंढा, इसे बाहरी पाइप से जोड़ा और सारी रात पानी बाहर निकाला गया। क्योंकि हमें ये भी पता चलता है कि शिव को चोट लगा रहता है सर में और उसका सर भयानक ढंग से सूज गया होता है। उसकी आँखें भी सूज गई थी तथा उसके हाथ पे गहरा घाव भी लग चुका था। लेकिन तीन जनवरी को प्रातः पंपों ने जहाज़ के ऊपर जो जल राशि था उसे कम कर दिया था और उनमें से एक एक करके सभी लोग दो दो घंटे के लिए आराम किए। जब से लहरें इस शिप से टकराई थी, पंद्रह घंटे से जीवित बचे थे, लेकिन वो इतना भी ठीक नहीं था शिप जिसके माध्यम से वो ऑस्ट्रेलिया जा सके। उन्होंने चार्ट को चेक किया, उन्होंने कैलकुलेट किया कि पूर्वी दिशा में 100 किलोमीटर सेल करने पे उन्हें शायद दो छोटे छोटे आइलैंड मिल सकते हैं और उन्होंने उम्मीद किया कि वो ली एम्स्टर्डम, एक फ्रेंच साइंटिफिक बेस है, वो वहाँ तक पहुँच सकेंगे। लेकिन जनवरी चार की बात अगर करें, 36 घंटा के कंटिन्यूअस पंपिंग के बाद वो लोग अंतिम कुछ जलराशि तक पहुँचे थे। अब उन्हें केवल उस पानी के साथ गति बनाए रखनी थी जो अब भी पोत में आ रहा था। नरेटर की पत्नी जो मैरी है, उसे कुछ बीफ और कुछ बिस्किट क्लास किया। लगभग दो दिन में उन्होंने पहली बार भोजन किया था। उनका यह सुख कुछ समय तक ही सीमित रहा। शाम चार बजे फिर से काले बादल छाने लगे। एक घंटे के भीतर हवा ने फिर 40 नॉट की गति पकड़ लिया और फिर से समुद्र की लहरें ऊँची होने लगी। पूरी रात मौसम और अधिक खराब होता रहा और पाँच जनवरी को भोर तक उनकी स्थिति हद से ज़्यादा खराब हो गई थी। जो नरेटर हैं, वो बच्चों को आराम देने के लिए अंदर गए। तब जब जॉन पूछता है नरेटर से कि क्या हम मरने वाले हैं, तो नरेटर उसे विश्वास दिलाया कि नहीं, हम लोग सेफली बच निकलेंगे। तब जॉन कहता है कि हमें मरने से भय नहीं है यदि हम सब एक साथ हैं तो। और ये बात सुन के नरेटर के पास कोई शब्द नहीं होता है जिससे उसके बातों का वो रिप्लाई कर सके। और फिर नरेटर ने एक दृढ़ संकल्प लिया कि वो उस तूफानी समुद्र से लड़ेगा और लड़के वाकई में सबको सेफली बचा के निकल जाएगा। कमज़ोर दाहिनी पृष्ठ की रक्षा करने के लिए उसने जहाज़ को रोकने का निर्णय किया ताकि क्षति रहित पतन की ओर वाली पेदी आने वाली लहरें की ओर रहे। उन्होंने क्या किया कि भारी नायलॉन की रस्सी और साथ ही में 22 लीटर वाले मिट्टी के तेल के दो प्लास्टिक के ड्रम से काम चलाओ लंगर बनाया, क्योंकि शाम को टूटे हुए जो तख्त थे उससे अधिक पानी उस शिप के अंदर घुस आया था। 26 जनवरी को सवेरे जो हवा था, उसका जो गति था वो थोड़ा सा कम कठोर था। नरेटर ने डिग्री तथा दूरी मापने वाले यंत्र पर सूचना देखी। उन्होंने तुरंत कैलकुलेशन किया और तभी शिव अंदर आई और उसने एक कार्ड दिया जो उसने बनाया था। शिव ने ऑथर तथा उसकी बीवी का हास्यजनक रेखा चित्र बनाया था और उसमें प्यार तथा धन्यवाद व्यक्त करता हुआ एक संदेश भी था। दो बजे के समय गणना करने के बाद ऑथर ने लैरी को 185 डिग्री पे चलने के लिए बोला। तब वो पाँच बजे के आसपास एक द्वीप देखने की आशा कर सकता था। और फिर वो नीचे आया और पटरी पर चढ़ा और लेटते ही वो ऊँघने लगा। शाम को छह बजे वो उठा। जॉन भीतर आया तथा कहने लगा कि क्या वो अपने पिता को हक कर सकता है? जो शिव है, वो ठीक उसके पीछे थी और उसने नरेटर को बेस्ट फादर और बेस्ट कैप्टन कह के सम्मानित किया। उन्होंने इन्फॉर्म किया नरेटर को कि वो लोग आइलैंड खोज लिए हैं और ये सुनते ही नरेटर डेक पे दौड़ते हुए आता है और आके उस एम्स्टर्डम आइलैंड को निहारता है। देखता है और उस रात उन्होंने तट के पास अपना लंगर डाला। और अगले सुबह क्या होता है कि उस आइलैंड पे जो 28 निवासी थे, उन्होंने प्रसन्नता के साथ उनका जोश बढ़ाया तथा तट पर जाने में सहायता भी किया। उस आइलैंड के भूमि पे पहुँचने के बाद लेखक लैरी तथा हर्बी के विषय में सोचता रहा। वे तनाव के भयंकर समय में प्रसन्नचित रहे थे और मेरी उन महत्वपूर्ण क्षणों में संचालन के पहिए पर डटी रहती थी। ये संचालन का पहिया उस पहिए को कहा गया है जिस पहिए के माध्यम से किसी भी बड़े से जहाज़ को चलाया जाता है। और उसके बाद नरेटर अपने सात वर्ष की बेटी के विषय में सोचता है, जो नहीं चाहती थी कि वे उसके सिर की चोट के विषय में चिंता करें तथा वो अपने छह वर्ष के पुत्र के बारे में सोचा, जिसके मन के अंदर मरने तक का भी भय नहीं था, क्योंकि उसने कहा था कि we are not afraid to die if we are together. और फाइनली यहाँ पे आपका ये चैप्टर समाप्त हो जाता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.